Hello students, welcome to my channel pointourclasses। तो यहाँ पे आपके लिए पोइट्री टर्म्स, जितने भी लिटरेरी टर्म्स हैं वो सारे लाए हैं। सिंपल शॉर्ट में दो नंबर का क्वेश्चन या एक नंबर का क्वेश्चन आता है तो यहाँ से आप देख के लिख सकते हैं। एलिट्रेशन का मतलब क्या होता है? Repetition of consonant words. Allusion क्या होता है? तो इसके बीच में एक रेफरेंस होता है जिसके बीच में एक place, person, thing, event, idea in history, literary use to suggest an emotion और idea. Example, an allusion to the Garden of Eden might suggest a notion of paradise or a time of purity and innocence. उसके बाद में एपोस्ट्रोफी क्या होता है? एपोस्ट्रोफी होता है जिसमें which the poems speaker address someone's absent और डेड, मतलब कि किसी ऐसे व्यक्ति को, किसी ऐसे व्यक्ति की ओर इशारा करता है जो कि मर चुका है या जो कि नहीं है, ठीक है। एजोनेंस क्या होता है? एजोनेंस रिपीटेशन होता है वोवल साउंड्स का। बैलेड क्या होता है? एक नरेटिव पोएम होती है जो कि song like a stanza form. Consonance क्या होता है? The repetition at close intervals consonant sounds found within और at the end of words. Couplet क्या होता है? टू लाइंस का स्टेंजा होता है विच मे और may not rhyme. And rhyme क्या होता है? लास्ट के जो वर्ड्स होते हैं उनके अंदर राइमिंग होती है। आई राइम क्या होता है? जिसमें लास्ट वाले वर्ड के अंदर या बीच वाले वर्ड के अंदर बफ, कफ, ब्रो, ब्लो इस तरह से होता है। फिगरेटिव लैंग्वेज क्या होता है? जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे इंपॉर्टेंट कौन सा है वो देख लीजिए। फ्री वर्स क्या होता है? Poetry that not in a fixed form. Imagery क्या होता है? The use of images, main यही होता है, ठीक है। लिरिक क्या होता है? लिरिक का मतलब होता है a short poem that express the personal emotion and thoughts of a person narrator and is characterized by its musical qualities. Metaphor क्या होता है? मेटाफर होता है एन इम्प्लाइड कंपैरिजन, दो चीज़ों के बीच का कंपैरिजन होता है जिसमें एज और लाइक का वर्ड यूज़ नहीं होता। सिमिल के अंदर क्या होता है? एज और लाइक वर्ड का यूज़ होता है। मेटाफर के अंदर एज और लाइक का यूज़ नहीं होता, सीधा का सीधा किया जाता है, जैसे he is a lion in the field. और अगर आप सिमिल करेंगे तो उसके अंदर क्या होता है? He is like a lion, वह लोयन की तरह दिखता है, बट इसके अंदर सीधा का सीधा आ जाता है। मीटर क्या होता है? मीटर का मतलब ये होता है कि उनकी जो एक्सेंट है वो कौन से पैटर्न में चल रही है। नरेटिव पोएम क्या होता है? जब एक poem that tells a story, जब कोई कहानी को बताता है। ओनोमोटोपिया क्या होता है? जिसमें आवाज़ें आती हैं जैसे बज, बो, चू चू। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है? जब कोई भी एक वर्ड को या हम कह सकते हैं एब्स्ट्रैक्ट थिंग को ह्यूमन की तरह शो किया जाता है या एनिमल को ह्यूमन की तरह शो किया जाता है, उसको हम क्या कहते हैं? पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। उसके बाद में है poetry, literature written in metre और verse. It is characterized by language chosen for its sound and suggestive power and by Such literary technique as structure, metre, rhyme and metaphor. Poetry के अंदर मीटर होना चाहिए, राइम होना चाहिए और मेटाफर होना चाहिए, तब जाके इनके मिश्रण को या इन सभी के इकट्ठे होने से ही पोइट्री बनती है। प्रोज पोएम के बारे में रिटर्न इन है प्रोज फॉर्मेट। कर्टेन क्या होता है? चार लाइन का स्टेंजा होता है कर्टेन। राइम क्या होती है ये मैंने आपको बता दी कि आवाज़ सेम सेम आए तो ठीक है। सेटिंग क्या होता है, मतलब कि उसके आसपास का जो वातावरण दिखा रहे हैं, इन्वायरमेंट दिखा रहे हैं वो कैसा है। सिमिली के बारे में मैंने आपको बता दिया, लाइक और एज वर्ड का यूज़ होगा। सोनेट क्या होता है, एक चौदह लाइन्स की पोइम होती है जिसमें एक rule of theme and metre होता है। स्टेंजा क्या होता है, एक group of lines in a poem stanza कहलाता है। स्टाइल क्या होता है, उसके लिखने का जो तरीका है जिसके बीच में उसकी जो चॉइसेस हैं वोकैब के थ्रू, इमेजरी के थ्रू, पेस के थ्रू या थीम्स के थ्रू। सिंबल क्या होता है, कोई भी आइडिया, एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्ट, उसको हम क्या कहते हैं, सिंबल कहते हैं। थीम क्या होती है, किसी भी एक पर्टिकुलर आइडिया के ऊपर काम करता है उसको हम थीम कहते हैं। टोन क्या होता है, उसके जो व्यवहार है या उसका कोई भी एक सब्जेक्ट मैटर को लेकर उसका क्या एटीट्यूड है उसको हम टोन कहते हैं। वर्स क्या होता है, वर्स का मतलब ये होता है कि उसके जो स्पेशली पॉइंट किसके ऊपर वो रखना चाहता है या किस तरह से उसे अपना ड्राइव कर रहा है, अपनी बात को सबके सामने रख रहा है। तो thanks for watching my video, thank you.